तोपिक आप लोग हमारे सेशन को इंद्राज कर रहे होंगे आज के इस टॉपिक ऑफ दे सेशन में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हम डिसकेशन करने वाले हैं यह टॉपिक थोड़ा लंगा हो सकता है तो आप अच्छे से इस सेशन को देखें क्योंकि यह टॉपिक बहुत ही सिंपल तरीके से मैं समझाने की कोशिस करूगा कि आखिर जो मैं टॉपिक डिसकेशन करने जा रहा हूं उसमें एक्चुली में क्या मैंटर्स पर इंपॉल्ट हैं तो इस फिगर को देखते हुए आप समझ गए होंगे कि आखिर मैं कौन सा टॉपिक डिसकेशन करने वाला हूं एक तरव आकरजी एक तरव सिंद्य जी एंड सुप्रीम कोट ऑफ इंडिया इस सेशन में हम महारास्ट्रा प्लिक्कल क्राइसिस को डिसकेशन करने वाले हैं लेकिन महारास्ट्रा में जाने से पह दापोरी ज्यादा चर्चा में रहा है इसी भी सबसे पहले है समझना जरूरी है कि आकिसे पीछे क्या इन्सक्रिटिशनल प्रोंविज़नस है इसमें था कि इसमें गए वह एंटीडिक्शन लौ क्या कहता है गवर्नर का क्या पावर है और स्पीकर या क्या पावर है इन सब के बारे में पहले जानना जरूरी है दिन हम देखेंगे कि आखिर महाराष्ट्रा में या पॉलिटिकल सिच्विशन इमर्जी हूं क्यों हुआ और कैसे इसका क्यों है इस सब बातों पर हम डिटेल्ड में चर्चा करेंगे बट बिफोर दाट हम यह जानना जरूरी है कि आखिर कंस्टिटिशुशनल प्रोविजन्स क्या है इस अगर ऐसा कोई प्लिटिकल क्राइस होता है तो उसमें क्या-क्या कंस्टिश्यूश्यूश्यूश 25 में एंटि क्या धाया क्या जाता है और इसमें बहुत सारे प्रोविजंस राते ही रिगारिंग धेक्शन क इसके क्या मेजर प्रोविजन से सो पर देखिए ग्राउंड ऑप डिफिक्शन आखिप कौन कौन से ग्राउंड पर डिफिक्शन हो सकता है अंगर इस अंटे डिफिक्शन लौ पहला है कि अगर इस पार्टी के सब्सक्राइब कोई पार्टी है उसके टिकेट पर कोई मेंबर अगर यह मेंबर कहता है कि आज से एक पर्टी का मिंबर से छोड़ रहें इस पार्टी का मिंबर सी छोड़ रहें इस कंडिकेट चोड़ रहें और हम उसकी फिंबर सी खर्म हो जाएगी नियुक्ति सउप क्नेक्शन electorating इस क्वह आइज इव और क стороны कि अगर आप इसी political party के कि अगर पर्टी ऑगेंस्ट मे है इस अगर पर्टी चले गया तो अगर पार्टी आपको कि बोच 152 के अनदर, थुक्त हमा नहीं कर आहां उसे खतर नहीं कर दा है, तो आपके यह आंटिदिक्सल लॉ मीन स्लूल लाग तो फिन ऑझ दीपिन्देंट्ट्स हुआ उप lanzhand को आपके आफ्टिकटे शिल्माल ब्लगत हो जाएं ऐसे और वेक्टेंपर आज़ो 15 drinks कि जैसे election हुआ, कोई member को nominate किया गया, अगर nominator member within 6 months join कर लेता है, तब तो उसमें anti-dipixel law लागू नहीं हुटा है, लेकिन अगर 6 महीने के बाद, after the expiry of, 6 months अगर वो join करता है, देन उसमें anti-dipixel law लगता है, पहले एक और provisions थे कुछ इसमें, anti-dipixel law ले, क्या-क्या provisions थे इसमे पहले है, अगर उसकी provisions की बात करें, कि अगर one-third member, और किसी political party का one-third member, before 91st amendment, before 91st amendment का provision था कि अगर किसी political party का one-third member, split होके किसी दूसरे party में मर्ढ हो जाता है, तो वह anti-dipixel law थे, जहत नहीं आता है, but 91st amendment के बात, यह पर दिया है, two-third, कि अगर अग किसी political party का two-third member, अगर किसी party का two-third member split होके किसी दूसरे party में मर्ढ हो जाता है, तो उसे anti-dipixel law के तहात नहीं रखा जाएगा, उस पर anti-dipixel law लागू नहीं होता है, क्योंकि उसका simple समतरभ है, कि majority of the members नहीं चाहते हैं उसके साथ, उस party के साथ remain रहना, अब यहां पर controversy कहाँ है, तो तो पार paragraph four है of the anti-dipixel law, उसमें कुछ convenience है, for example, paragraph four of the anti-dipixel law, pdx and exception for the merger between political parties, by introducing three crucial concepts, please remember, यहां पर, यह three concept दिया है इस paragraph four में, वो काफी ज्यादा important हो जाता है और यह समझने की चीज़ है, first, original party, और legislature party, आखी क्या है, for example, the political party to which a member belongs, this can refer to the party generally outside the legislature, and the legislature party consisting of all elected members of a house for the time being, belonging to the one political party, कि इसने पहले तीन concept दिया, पहला दो concept क्या है कि एक original party है, कि जो की election को contest कर रहा है, election लगर रहा है, suppose कर लिजे कोई party A है, और उसके, for example, 300 member election लगर रहा है, तो party as a whole, जो contest कर रहा है election, that is the original party और political party, पियर अब इसके तो member contest कर रहा है election, जिसससे में हुआ election लगर रहा है तो पूरर member को बोला जा रहा है कि वह original party है, political party है, आपकर election लगर रहा है, और इसमें से इसके 250 member जित गिये, contest गिये election और उसके बाद 250 member जो इसके member रहा है, अब यह जो 250 member है, और यही political party, जो original party है, अब लेजिसलेचर में जाके government form करती है, government form करती है, legislature में जाके क्योंकि इसके पास majority है, तो यह जो जो 250 member के साथ गिये government form कर लिया है, that party is got a legislature party, मतलब member को रहाच हो सकते है, political party में कितने member legislature elected है, और वो elected members होते है, उस original party के that is got a legislature party, तो यह members को मिला के legislature party धनता है, consisting of all elected members of a house for a time being belonging to one political party, अलांकि यह पूरे एक ही political party से बिला होता है, original party, लेकिन इसका जो concept है, वो different है, अंगर पारा गरा, four of the anti-difixer law, वो तीम बहुत से पर देता है, पहला concept है, political party का, original party का, जो simple सा कहता है, कि वोगा ऐसा party है, जो कि pen testing party है, election लर रहा है, जो election लरता है, उसके बाद जब result आता है, तो उसके बहुत सार इसके बाद जीत जाते है, तो जो member legislature में जाते है, और जब वो party formation करते है, government मनाने के लिए, that is the legislature party, तो जो इसके member है, legislature party के member है, वो original party के member है, लेकिन ऐसा कोई जरूरी नहीं है, कि जो original party के member है, वो legislature party के member होई, तो इसमें तो बहुत सारे election में तो हार ही जाते हैं न, तो यहां पर यह concept देता है, कि जो party होती है, उसमें एक party original party होती है, जिसमें सारे member include है, और एक party होती है, legislature party, जो किसी भी state legislature नहीं हो सकता है, या center की level पर भी हो सकता है, जो election जीत के वहां जाती है, और government firm करती है, उससे हम कहते है legislature party, और यहां से देखिएगा, अब कहा जाता है, इसी पारागाराप में कहा गया है, पाराप 4 में कि यह क्लिफाइब नहीं करता है, कि जो बोटिफाइब नहीं करता है, यहां पर प्रोब्लम क्या है, कि यहां पर क्लरिफिकेशन की करता है, अलांकि, इस डिफेक्शन जो लागो होगा, इस डिफेक्शन जो लागो होगा, और उटिफेक्शन जो लागो होगा, प्रोब्लम क्या बात करें, वह आप एक आप अंसेप्ट दे रहे है, है लेजिसलेचर पार्टी का लेजिसलेचर पार्टी का उसमें लगना है तो यहां पर क्लारिफिकेशन की कमी है अंगर इस पारजाब फोर अलांकि इसमें भी पारजाब फोर नहीं कहा जाता है कि अर्जिसलेचर पार्टी का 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 अर्जिसलेचर पा जब इसके साथ मर्ज होगा, मर्जर को होगा, जब अरिजनल पार्टी ना पर इसके साथ मर्ज होगा, इसके साथ और इसमें जो लेइसलेटिव पार्टी है उसके अग्री होने चाहिए कभी जाके यह मर्जर माना जाएगा यहां मर्जर होगा तो कहने के हतुरब है कि अगर फॉर इजामपल यहां से पुरिटकल पार्टी मर्च हो रही है तो जले जाये तो यहां पुरा इस पॉरिजिनल्ड पार्टी का है जो और पॉर्हिटकलि कर नहीं होगा अटिशें लागू नहीं गार्टा करिको का है सो मर्च का है करे मंदमत था लिए से परिसमें से उससके चले जाए तो यह अग्या सिफ एग्री वला बेटर है या तू थार्ड पुड़ा इस पर्टी का है अब कुछ में क्या काता परगा पॉड़ने इसम्स तो बी क्रेटिंग अ लीगल प्रिक्शन और इसके कारग यह लीगल प्रिक्शन क्रेट हो रहा है इसके कहना है कि मर्जर कवर ही है ना जो लेजिसलेचर में है जो एक्टर है वकलब जो लेजिसलेचर पार्टी के तू थार्ड में है प्रिक्शन के जो लेजिसलेचर पार्टी के बात की जा रही है इस पार्टी की बात कर रही है तो जो लेजिसलेचर में है लेजिसलेचर पार्टी के जो आप कहते है कि और लेजिस्रेटर पार्टी तू थार्ड नेगिरोटी से एग्रिमी चाहिए तो भीया जो अवलेड ही एलेक्टिव है हो नहीं उस प्रॉट पार्टी के को इलेक्टिव नहीं है मतलब उसके पास्पावर ने जो भी हार चुका है वो तो यहां पर आप क्लियर तियार लगए इसमें सिंपल सा है मार्जर का क्या मतलब है कि यह लेजिसलेटर पार्टी है उसके तू थर्ड निमर्स जब किसी औनादर पार्टी में चले जाते हैं तो उसको हम कहते हैं और यह जो कि सब्सक्राइब करते हैं इस फुरा पर्टी कर रहा है इसमें भी प्रिक्षा रहा नहीं है यहां पर मतलब है कि यह जो लेशलेचर पार्टी का कि यह जो लेशलेचर पार्टी से तब इसको बोला जाए कि पार्टी का मर्ज़र हो रहा है इसमें रोल आफ स्पीकर में कॉन्तोवर्सी में है इसमें रोल आफ स्पीकर में कॉई डिसीज़न देता है उसके डिसीजन को जूदिया जा सकता है बट कितना टाइम रोल आफ से कोई क्लावी केसे रिचल अलवगा है यहां को प्रॉल्म का है कि स्पीकर पे कोई इसमें डिसीजन है कि आइंटि प्रॉब्लेम पे तहाट आप कितने टाइम में डिसीजन भिएगा कि इस बात को याद रखे इसमें आप अगें रही हो सकते हैं यहां पर लीगल फैक्शन में एक पर और आपको समझा रहा हूँ अगर क्या क्याता है कि अगर कोई पार्टी से अनादर पार्टी के साथ मर्ण हो जाता है तो इसे अंटिविक्शन लॉग के साथ नहीं रखा जाएदा रs यहां पर पार्टी नहीं होडा यहां पे बात किया है कि अपर बात है कि यहां पर मर्ण कुपकर पह by तो मॉजब ने टोटल एस्ट्रेंथ का ने टोटल एस्ट्रेंथ जो होगा होगा उता लिप्तुल का है तो इनका प्राटी की साथ मर्ज हो जाता है तब उस पर डिफिक्शन लाडू नहीं होता है पर भूर्ट को चाहते हैं इसका कहना कि पाद्वी के साथ उसके हाउस में रहता है उसको लेजिटलेचर पार्टी का तू थर्ड अगर मुझ होता है अगर प्लिटिकल पार्टी के साथ उसमें एंटिडिक्स रहूं नहीं होता है अब बात करते हैं गवर्णर को और फ्लोर टेस्ट आकर गवर्णर के पास क्या पावर है फ्लोर टेस्ट से रिलेटिड इसमें भी प्रॉलम है कि गवर्णर का फ्लोर टेस्ट मिला सकता है यह परना बिलासिव, philosophy कर फ्रोर कर फ्रोर टेस्ट मिलास्ट असकता है आपसोच चुने के, प्रोर कैसे फ्रोर के स्ट फ्रोर टेस्ट मिलाएगा एक स्पिकर फ्रोर टेस्ट मिलाता है, governor का प्रोर टेस्ट बुलाने का थेंगिशन है Article 174, of the constitution authorized governor, summand, dissolve and prorog the state legislative assembly. Article 174 में, governor को तीन पावर दिये गए, summand, dissolve or prorog the state legislative assembly. Clear. Article 174, clause 2B of the constitution, give power to the governor to dissolve the assembly on the aid and advice of the cabinet. However, governor can apply his mind when the advice comes from chief minister whose majority could be in doubt. कि जो governor है, वो हाउस को डिजॉल्व भी कर सकता है, on the advice of council of minister. लेकि, governor कुछ cases में, यहाँ पर डिजॉल्व बुटे cases में, अपर discretionary power भी यूज कर सकता है क्वार, जब उससे लगे है कि council of minister के पास majority नहीं है, तो even without the consent of chief minister, वो हाउस को डिजॉल्व कर सकता है, मतलब simple है कि वो अपने mind को अपलाई कर सकता है, अब बात आती है, किसी 175 क्लॉस 2 में का जाता है कि governor can summon the house and call for the floor paste, to prove within the government has the number, कि 75 क्लॉस 2 की जो भाप करते हैं, उसमें governor के पास power है कि वो फ्लोर पेस्ट के लिए भिना सकता है, कि वो फ्लोर पेस्ट क्यों मुलाया जाता है, तो basically इस लिए ताकि वो यह चेक कर सकी कि पार्टी जो पें कर रहे यह government बनाने के लिए उसके पास real majority है यह नहीं है, however, governor can exercise the aim of part, यह जो इंपावर कर रहे इस, यह 175 क्लॉस 2 है, उससे तभी exercise कर सकता है, as per article 163 of the constitution, which says that governor act on aid and advice of the council of minister, headed by chief minister, again, please remember, when the house is in session, it is the speaker who can call for the pure test, कि अगर session है, जो भी यह इस लेचा है, मालीजे इस टेटले इस लेचा है, पर महारश्टा के इस टेटले इस लेचा है, अगर वह session में है, session में होते हुए किसी party को test करना है कि उसके पास majority है यह नहीं है, अगर session में नहीं है, अगर house session में नहीं है और तद ऐसा लगता है कि जो ruling party है, जो ruling government है, उसके पास majority की कमी है, और तब majority को check करने की ज़रूरत है, then governor calls for the flow test, this governor कम को करेगा flow test, under 75 plus 2, when the house is not in session, house session में नहीं हो, speaker कब करेगा, जब house session में हो और तब उस party पे ruling party पार्टी पे एक तयम लगे कि उसके पास majority नहीं है, when the house is in session, speaker can go for the flow test, but when assembly is not in session, जब assembly session में नहीं हो, then governor has a security power under Article 163, allows him to call for a flow test, please remember, जब house session में होगा, तो flow test कौन पुलाईगा, speaker, house session में नहीं होगा, then flow test, simple logic है कि जब ruling party है, चुकि house is session में नहीं है, house समन करने का power किसके पास है, तो समन पहले house जब आयागा तभी flow test हो सकता है, जब समन होगा house तहँ है तो समन करएगा कौन, governor has a. So, simple as a, जब house session में नहीं होगा, जब house session में होगा, जब house session में नहीं होगा, तो governor the flow test बुलाईगा, जब house session में होगा, जब house session में होगा, अचिकल 163 clause 1 essentially limit any discretionary power of the governor only two cases, कि अचिकल 163 clause 1 जो है, वाच गवर्नर के power को कहां पो लिमित करती है, तो लिमित करती है on the constitutional cases, where the constitution expressly specifies that governor must act on his own and apply an independent mind. the governor can exercise his discretionary power under article 174, then the chief minister has lost the support of the house and his strength is debatable, कि अजब माली जिये अप वो तिस बुलाना भी है, कि जनली के आता है कि governor act करा है on the aid and advice of the chief minister, लेकिं वा 74, after 174 के ता है अपना discretionary power कर सकता है, जब ऐसा लोगे, the chief minister, when the chief minister has lost the support of the house, then और उसका जुसका जुस के पास majority है या नहीं, जुसके पास कि वो तो नजटी रहा नहीं, तो फ्लोटेस्ट, प्लोटेस्ट करती है कि फ्लोटेस्ट करवाया जाए, कि जुसके पास में वाउटा रहता है, कि अगर जुसके पास कि फ्लोटेस्ट करते हैं, कि फ्लोटेस्ट करते हैं, कि फ्लोटेस्ट बुलाते हैं, on numerous occasion, the court has also clarified that, when the majority of the ruling party is in question, और फ्लोटेस्ट must be conducted as the obvious and never opportunity, और बहुत सारे cases में, even Supreme Court, कि फ्लोटेस्ट करवाया जाए, ताकि democracy को ensure किया जाए, बहुत लंबे समय तक हम assembly का situation ना रहे, और इन सब बातों का Supreme Court क्या observation का, इन सब बातों का महारास्टर के कासी से कैसे relation है, उस पर हम पहुशेंगे, उस पर भी बात करेंगे, सुप्रीम कोट का क्या observation है, अन दे गवार्नर स्ट काल, नवाम अनेविया केस, अब हम नारास्टा के से विलेशन में, इसी केस को से जजज बेंच के पास रेफर किया गया है, क्यों रेफर किया गया है, हम इस पे भी बात करेंगे, इन 2016, सुप्रीम कोट इन नवाम अनेविया केस, बिसिकली इस केस रेलेट वित अनुनाचर कोटेस असंबली, इस पे विलेशन में, सुप्रीम कोट इन ने कहा कि जो समन करने का पावर है, वो ऐसा ने कि उनका सोल सुपर डिसिजन होगा, उस पे वो समन कर सकते हैं किस पे? ऑंगे, एड़ द अद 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 लिएसे संदा इसा ने कोट इस आतरी जो समन कर सकते हैं, कि यह सुप्रीम कुर्म ने क्लिफाइ किया कि गवर्नर कांग समने थाउस on the aid and advice of the council of minister. सुप्रीम कुर्म ने आखिव क्या क्लिवी थी कि संधिया? The court highlighted that fact governor is not an elected authority and the adjust of merely nominee of the president such and only cannot have an overriding authority over the representative of the people who constitute the house. और state place lecture, Supreme Court में clarify कि जो governor basically a president के nominee है और जो government है, वो पीपल जनता का पति निदी है तो nominee को इस तरह पावर रही है कि elected members के power को override करे इसलिए अगर तो nominated your nominee governor जो है वहाँ पे वो तही power exercise कर लेते हैं जब जनता के दोआ elected government under advice देगी तब in 2020, the Supreme Court in Sivraaj Singh Chauhan case upheld the power of the speaker to call for a floor test if there is a prime of face view that the government has lost its majority Supreme Court में यह भी clarify कि 2020 में Sivraaj Singh Chauhan case में कि जो speaker है वो उनका भी power है floor test को call करने के लिए अगर fact है evidences present है कि जो माइट government है वह majority loss कर चुकी है कि क्या relation था मैंने क्यों बिसक्राइशन क्या आइंट इसक्राइशन को डिसक्राइशन करने से पहले हम यह देख लेते हैं कि आखिर प्रिटिकल क्राइशिस से पहले क्या situation था इन महाराश्टा अब होता क्या महाराश्टा में आखिर इस लेवल का कि अर्जेंट मीइग ऑफ सीक्षेना ए में जून 21् Victor blog में जो महालास्ट्रा में कांसिल का एलेक्शन में मुपाता है तो वहां पर जो ठाकरे हैं स्वीशना के जो लिए रहते हैं सियम उस्व में ठाकरे उनको suspect होता है Cross voting का जो कुछ MLA है वो उने Cross voting किया है तो वह एक meeting बिलाते है जितने भी सीवसना के MLA रहते हैं उनका एक meeting बिलाते है और जैसे यह उससे ने अगर उससे में भाग करेंगेंटी इनकी रहती है तो वह पात रहता है महाराष्ट्रा विगास अगहार्डीका तो तीन पार्टी बिसीकली सामेड रहते हैं सिब सेना और नेशनल लिस्ट कॉंडरेस पार्टी जो कि जिसके लिए सारे बवा होते हैं इन तीनों को मिला कर उसमें गॉवर्मेंट बना रहता है और जब यहां एलेक्शन का इलेक्शन का अलिश्याटिव काउंसल का एलेक्शन होता है और कुछ क्रॉस बोटिंग का सस्प अब इनके माइंड में सस्पेस से और बढ़ जाता है उससे पहले क्या होता है अगर हम थोड़ा सब बैग जाए तो 2014 से लेके 2019 तक बनता है वहां पे जब BJP प्लस से ना था एक प्रीपोल अलायंस बनता है लेकिन जैसे है एकसर होने बला जाता है जब तू है अर्लियर है यहां पर लेके इफरेंस के कारण नहीं अब यहां अलायंस ज़रूर बनते हैं लेकिन इफरेंस पर्टनर्स डिफेक्ट हो जाते हैं क्यों डिफेक्ट को जाता है अब जाके शिफ सेना जो है उस इंडिये को ज्रॉइंग कर लेती है और 2019 के बाद इस इंडिये के साथ मिलके पर कॉंगर्स नेशनलिस्ट कॉंगर्स पार्टी के साथ मिलके वह गवर्वर्मेंट फॉर्म करता है जी समया इसाद आचमिया क्रणी के लिए क्तार इस हमें है तो उसमें एलेक्शन में होता क्या है कि BJP को 105 सिट मिलता है जो कि आटिस चाहिए 145 सिट फॉर्वर्वर्मेंट सीब सेना को 56 सिट मिलता है और NCP को 54 सिट मिलता है जो प्रीपोल आलायंस रहता है वो तो डिकेट हो गया वो खत्म हो जाए जितों पावर सेरिंग पावर सेरिंगे शूब को लेके कंफिक होता है सिट सेना अलग हो जागया बिजयपी अलग हो गई सिट सेना क्या किया इस M.V.A क्या किया सिट मिला 56 सिट को कितना मिला 54 विजयपी सिल्गें लागेश पार्टी निकलती है और इसको मिलता है 105 वोड़ असीट लेकिन अब भी करती है लेकिन क्या किया जाता है यह सीप से ना जो है उस एंगीय को जॉइन करके वहां पर गवर्मेंट का फॉर्मेशन कर लेती है आफ्टर डाक है यह प्रिट्र क्राइसिस होता है कि यह जाता है यह जाता है यह जाता है क्या करते हैं एक मिटिन बुलाते हैं सिप से ना की एमेले का उसमें एक नाथ सिंदे और 11 एमेले अबसेंट रहते हैं और कुछ ताइम्स के बाद उन्हें पता चलता है कि यह जो एमेले हैं सुड़ात वार्ट किसम में जाके वीजेपी के साथ अलाइनस कर रहे हैं सिप से ना के जो सीए में थाक रहे हैं इन पे इसक्वालिफिकेशन आने के लिए के लिए ते हैं आने के लिए ते हैं फ्रहे जो नहीं है इंगा को भी नमगर हमारे पास नहीं है अमिल उस तैद में गें महाराश्ट्रा देपुटीयस्पिकर महाराश्टा के डेपुटीयस्पिकर नर्हली जिर्वाई इस्वालिफिकर महाराश्टा के डेपुटीयस्पिकर रहते हैं उसमें चुकी वहां इस्पिकर का पद खाले रहते हैं कि यहीए घ्यक करते हैं तो क्यों ओल्डिकियस्पिकर महाराश्टा स्बस्क्राइवन के o गिस्टर नहीं होता है कि इस में स्वाइब को करते है की स्वाइब को अि होता है करते हैं कि आपको कुछ और टाइम भी आ रहा है कि आप इसमें कैसे रिस्पॉंड करते हैं अब हम देखते हैं कि जब या केस कोर्ट में चला गया तब कोर्ट में क्या हो रहा है अब देखें सिंस देश्प्रीम कोर्ट है यह बैच अफ पेटिशन फाइब बोट गूप्स और सिफ सेना और सिंदे गूप्स जो दो गूप्स में यह डिवाइब बिसिकल हो जाओ उनके तरफ से बहुत साइब प्रेटिशन ढाले गया सिंदेशन थाओ किया भाइब बैसिंदेशन ओकी सम्रिसिंटस नाद में प्रेटिशन टीन 25 के तो देंचीफमिस्टर ठाकड़े उन्दा कहना है जो जिर्वाल पर फियर लगा रहे हैं अब पोजिशन की जिविंबर है कि जिर्वाल जो है वह NTP के पार्टी के लीडर है और जो यह NCP है वह सपोर्ट कर रहा है किस माइनोर्टी फैक्सन जो की सिर्व ठाक्रे जो ले भी कर रहे हैं इनके डिसीजन में भाइसलेस हैं मतलब जो बैपूटेस में कौन है NTP के लीडर है और NTP सपोर्ट की सको कर रहा है क्यों वह NDA है जो NDA बना था मास्ट्रा तो ग्रूप का NDA का ग्रूपिंग है यह और यह सपोर्ट कर रहा है कि अगर देपूटी स्पीकर पे डिस्क्राइब कर रहे हैं वह भी रॉंग है और इंगा कहना था अपोजिशन पार्टी का कि अगर डेपूटी स्पीकर पे डिस्क्राइब वह प्रकाइब कर सकते हैं या कोई नोटीज कैसे जाही कर सकता है यह ठाकरे जो पार्टी थाकरे पार्टी था उन्होंने क्या कहा था कर और देपक्र फोर ब्स शिर्ट्रिंग आपक्रिक्प को असाइड मारस्ट्रा गरवर्नर्स ब्स खोस्यारी जून 2022 ओंडर थे और दे सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं जब हाकरे र Java क्याक्तलि लेक्राइशन देदेते हैं जब श्रीपोह्यक्ता क्या खायना है सुप्रीम कोटिका आपकर उस थ मिंङू अनॉट अधाउन्स करता है and allowed Singdey faction has right to use the name Siv Sena and election symbol of beau and arrow. So Siv Sena के जो party है जो एकनाथ Singdey के जो faction group रहता है वो क्यों धुन करता है कि जो deputy speaker का है उसका decision bias है वो कि उन्हेका कहना है कि जब deputy speaker को वे तो इसलिए उनके decision में भायसनेस है अब क्या होता है अब देखिए। अब देखिए। अब क्या क्या कहा जो फाइज चुटुशन वेच में भायसनेस है अब क्या क्या कहा उसने कहना था कि वैसे कोर्ट में ओडर दिया कि हाँ थी का फ्लोर टेखिए। अब कोर्ट का कहना कि मान लेता है कि जो गवर्नर का decision था वो इन अब देखिए। जो फ्लोर टेश्ट की वो बुड़ाता है वो इन लीगल था वो constitutional नहीं था उसमें कुछ constitutional problems थे। लेकिन अगर फ्लोर टेश्ट से पहले ही अगर यह रिजाइन देते हैं तब तो कहते हैं कि he had अब खुद ही accept कर रहे हो कि आपके पास majority नहीं है। अब देखते हैं कि यहां पर वो क्या रहा है। नहीं क्या हुआ एक्चोली में। अब रिसेंटली जो उनके नीट ओकिल थे अड्वोक्रेट्स थे उनके रिक्ष्ट पर इसे इसे स्वें जज बेंच केस को रेफर किया गया है। अब इसमें देखते हैं आखर इसमें सुप्रिम कोट में क्या अब्सर्ट किया था। सुप्रिम कोट इस रेफर तो रागर मेंच, इस 2016 रुलिंग इन नौम रिया केस वेर, इस वेर, इस स्पीकर आप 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 साइड। इस क्वालिफी केसल प्रेटिशन फाइड अंडर अंडर अंडी डिपिक्सल लॉव, दिया के स्पीकर के अंडर आप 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 साइड नाहीं वेर, इस वेर, इस पीकर के अगएंस्ट में इस क्या लॉव, अगर 179C के ताहत अगर स्पिकर के अगेंस्ट में रोटी से कि एख पूरूप किया जाए, तन एस्पिकर अगाइड पूरूप किया जाए, तन एस्पिकर अगाइड नो पावर तो डिसाइड इसक्वालिपिकेशन केस अंडर अंटिपिक्शन लौ। अगर पूरूप किया जा रही थी कि सेवें जाएड जाए इसे हायर जेजज बेंच का हीरिंग का जरूरत है ऐसे मैंटर्स को तो सुप्यूम कोट ने कहा कि असा नहीं कि हम ऐसे अब्स्ट्रेक्ट में कोई डिसीजन ले लेंगे, जब देखेंगे की मेरिक्स है उसमें तब जाकी से रिफर्ट किया जाएगा फिलाल अब उसके रिफर्ट किया लिया वेदर दफिंस्पल विच है बिन फॉर्मुलेटर इंगर अपन दा फैक्ट अप दपरजिट केस निड्स डरी बेशन अब इसी लिए इस वे लाजर जर्ज बेंच के पास वेजा जाना है कि जो न प्रिफिंट को अब परजिटीचिय के था फॉर्म को रोल विच निड्स पींड़ रिफिंद के फिर्ट्बल कि अइसा हो रिफिंड सकता है अ रहलेटी जब खुभी अपर फिंडवर का पर्सेस हो पेंडिंग हो तो रिफिंड रिफिंड बेंगा पैसे किसे निड्स हम सुर्जर्ट नवंच सींडिका पारी था यो गूपिंता ता उमने नवंचम चाहर ने अपरेश केश? क्रासबोर्टिंग हो रहा था वह क्या करते हैं आपटी एस पिकर को जो की उसंने जिर्वाल रहते हैं कर रहा होता है जब जिनवाल मोर्टिस जारी करते हैं और एकनाथ सिंधे के जो गूपिंग है उन्यूम् नहों रेविया केस का रफ्रेंस लेते हैं और कहते हैं कि नहों रेविया केस में सुप्रीम पॉर्ट में पिकलियर किया था कि अगर के आगेंस्ट के अगेंस्ट के अगेंस्ट में कोई notice हो जानि की उन्हे हजा पाना है कि जो पीकर हो में उन्हेका हिगप स्थी प्रोफसर्स के लिए notice वाल हंत है रह बोर्ट एइन अग ये पैंड ता मेंOh do अगय तो छीए वुअ मेंdyीप चायगर सकते हैं अगेंस्ट दोज मेंबर्स यह को आहनी था इसमें सिंगे ग्रूप ने इस नवामरेविया केस का रेफेरेंस लेते हुए यह बात कही अब जब नवामरेविया केस को लेकर सिंगे ग्रूप ने यह कहा कि जो जिर्वाल थे उन पर फुदी एक नोटी स्पेंजिंग था था इसमें ने रिखेर किया है कि इनी के रिक्वेस्क्त में जवामने अभी से इसमें जवामरेविया केस को डिसाइड दने के लिए सब्सक्राइब तो चाहे गा है कि अगर रिवल प्रोसेस खुट जिर्वाल पर ही था तो कैसे लुटी जाई कर सकते हैं लेकि खाकर ग्रूप पर कहना है कि इसे लार्जर विंज के पास रेफर किया जाए क्योंकि इसमें बहुत सारे सब्सक्राइब करने के लिए कि हाया जर्जर वेजदे की बात की जा रहे थी इतना बुद सिंदे ग्रूप के कहना था कि अब इस मैंटर है बिकम एकड़ी मतलब यह जो मैंटर है अब इसका कोई लेना देना नहीं है यह यह पोलिटिकल मैंटर बनी गया है तो थाकर ग्रूप तो अब ट्रफेल अबनी गया है तो इस बिकम्राइब कार अब इस बिकम्राइब कोट है यह कि अंगे के आने वाले थैम में ऐसे खिल ब्रण करके कर gefथ को भी है और मिग ön से च और साइब को व्रेजने च पिजने बुटबए कीrás में दिगत शूर टार्गशारिटि टोफ्रित खोड़िंग के वरो को सब्ली सब्सक्राइब करता है वह कुछ कर रहा है। थाकर है कि अब लेकिन थाकर थे वो खुभी पूफ कर रहा है। सब्सक्राइश कुछ भए रहा है। कि यह सबस्सक्राइब लगें नहीं रहा है। जब कि फ्रोर्ट्रेक्स चे पहले ही CM थाक्रे ने रिजिगेशन दे दिया सब्सक्राइब करते हैं जिसको अब इसी पर बात करते हैं सब्सक्राइब करते हैं किया प्रों करण दिया है सब्सक्राइब करते हैं अब क्या किया था में ब्रॉट्फॉट्वी घर्शया ड्रॉट्ण जीएब करते हैं लेकिन इसका कहना है कि जो एकनाथ सिंदे के ग्रूप के ग्रूप के ग्रूप के ग्रूप के कहने यह इसकी किन गाम है सिरुप के ब्लूप के ग्रूप के ग्रूप के ग्रूप के ग्रूप के ग्रुप की और्य। जब आप और किसी को कहते हो तो उन्हें ऐसा लगता है कि अमेरे पार्टिंग का मेज़र्टी नहीं है आप सिर्फ चौतिस अमेले के कहने पर कुछ कहने पर जो आप बुना रहे हैं दाट इस अनिस दा कंस्ट्टिशुश्चनल नॉम्स स्टेटस को एंटी था उसके पास नहीं थे विडियंस नहीं थे कि फ्रोटेश बिलाए आजाए लेकिन क्यों भी आए स्टेटस को क्यों ही रिए स्टोर कर सका कारण था कि फ्रोटेट से पहले उद्वा पकड़े खुदु भी जाए दिए अब तो बाती में रहाती जब सीम खुदी रिजान दे रहा है मतलब उसे लगया कि मेर्व पाटेवी मेजरेटी नहीं है गवर्नर वा है कि गवर्नर पॉपब्ण। फ्रोटे जास्री दे रहा है मतलब भी जाए जस्टीफाइड तो आका किसी को सीम बनाना ही था तो जाब गवर्नर इंवायचः कटे एगणाचसी मिश्ट्र को कि गवर्नर तो आ पर फर्म किजिए लग ऑट दिए लुख दाइ कि उधिकल्वाग पार्टी के पास मैजोड़ेटी नहीं है और ज़कोने रिक्वेस्ट थरीफोर एगलेस्ट अगरटी फिट्कुर्टी सब्सक्राइब नहीं है और तक्तिक्ष मुझे। अगरटी सब्सक्राइब पूसिट आपनाथ सिंदे नहीं है। सौंरे पर सुछ विए पाइड जाना है उसके तहब घ्नाटी पार्टी के तहरा जाता है है जित्म कि उसके मालिजी है मैं अजर करको किया द जिसे मिलिए में घर्के जीत के मालिजी किसी एसंदी पर आपके अलेग्शन तो यह एक पाट प्रूट के नहीं नहीं है तो आपको याद होगा परागोगरा फोड ले लीगल फिक्सल नहीं उसमें सुप्रीम कोट ने कलिका पाट किया जो तू थार्ड मेजरटी है कि फ्लेक्षर अगर्ट के मर्ज हो जाता है तो वह कुण सब्सक्राइब का लेजिसलेटीप पाटी का नो देब पुलिकल पार्टी की जिस्पीकर इंटिकेशन प्रूट के से दिखिंड और पॉबटी है का उसी नहीं के से जब कोई पाटी तू पार्टी है तो पार्ट में तू तूट्ती है कब यह election commission के पास पावाल है कि वह decide कर या कि कौन original party है और किसे उसे symbol alert करना है और नहीं करना है Supreme Court cannot decide on disqualification petition in the first instance A split means simple सा बात कर सकते कि आप original वह हम कहते है ने कि disqualification के matter को first hearing Supreme Court नहीं करता है A split in political party is no longer a defense to MLA MP facing disqualification proceedings कि अगर किसी political party में अगर मालीजे split होता है is no longer a defense to MLA और MP facing the disqualification proceedings अगर वो disqualification proceedings पे already है तो उनको पे वह कोई defense नहीं है MLA who are facing disqualification can take part in the house वह पार्ट ले सकते हैं voting नहीं करेंगे अब इन सारी बातों को मैं आपको और्यल सौपन बता देता हूं यह एक्च्वली वो पूरा कहानी है इस पूरे कहानी को इस long story को हम सौट में समझने की कोशिस करते हैं कि आके एक्च्वली में क्या हुआ था इस पूरे महारास्टा के crisis में क्या हुआ कहां से इमर्ज होना इस्टाट हुआ उससे हम समझने की कोशिस करते हैं देखिए दो हजार पुलैंस बीज़पी प्लस सीपसेड़ा प्री पॉल अलायंस प्री पॉल अलायंस पार्ट बनाती है इससे पहले 2014 से उनीज तक यह दोनों ही अपना गवर्मेंट करने होते हैं कि वह प्री पॉल अलायंस बनता है या प्री पॉल अलायंस में रिप्ट होता है और यह जो सीहना है क्या करती है जॉइन करती है सब्सक्राइब करते हैं इसमें Congress और NTP Nationalist Congress Party के जो सब्सक्राइब इसके लिए रहते हैं उसमें यह सामें रहता है मतलब आप यह पार्टी हो जा किसका किसका सीब सेना प्लस Congress प्लस NCT अब एलेक्षन होता है 2019 का 2019 का एलेक्षन हो तो अब प्लस अब गवर्मेंट नगर्टी लाने के लिए अब से आप्टी फाइए यहां पे क्या हुआ बीजेटी एक्सों पाउच बीजेटी एक्सों पाउच प्लस पाउच सीब सेना 56 सीब सेना 56 और NCP 54 अब क्या ओध है यहां पे बीजेटी को सीहां पाटी रहती हैं बड यह पाएटि लिएकर पाती है सीब सेना एर से इनár के कुछ पाटी जो रहते हैं उनके साथ मिलकिंए गर्वर्मेंट कर लेती है कि आ जेने गवर्मेंट फॉर्म होता है कि क्या होता है फज़्वर्माल लेकिन जुन द़ो जाड़ एस सबदाना संसार जुन को जूसीजुएन्स जिसमें वह सबत जुई हैं कि क्रामस बोटिंग वहा है रुटिंग कि क्र मिपना जुटम १टिंग वघुивать क्रम थुब्स है कि क्रामस भाइए दिन सिंदे और 11 MLA अपसेंट रहते हैं अपसेंट होते हैं जब यह अपसेंट होते हैं यहाँ पर इन पर डिस्कॉलिफीकेशन के लिए डिस्कॉलिफीकेशन अंदर अंटिक इफेक्शन लाते हैं और उसुद किया जाता है फ्रॉंक्ट के लिए जिरवाल जो उसमें डेपूटी अस्पीकर होते हैं अब जब यह डेपूटी अस्पीकर जिरवाल जब रोटीस करते हैं यह अंटिक्टिक्शन लाग के तैत रोटीस देल अब क्या होता है इस्पीकेशन लोटीस जारी हुआ यह रिवेल ग्रूप अपरोच करते हैं वह अपरोच करते हैं जैसे यह कोट अपरोच करते हैं गवर्मेंट क्या करते हैं हुवानम फ्लोटीस के लाग पहुओडच फ्लोटेस्थ फ्लोट्टेस्थ बिललते हैं ड्वनमेंट 釈क्ष्ट करते हैं राता है ५्लोटेस्थ चेर्च करने के लिए कंटर्ब्त है लेकिन होता क्या है नहां आप यह होता है कि जैसे ध्री जाने भी पाद करते हैं और और यह आपके निदेनी करते हैं उसको यह जो इवे ग्रूप थे वो कैसे चाइंज करते हैं जो चैलेंज क्यों करते हैं वो वने सबीत है इस की सारी की bodies करते हैं कि फॉल का कि स्थम करते हैं और उस्थ करते हैं.. जेवी वाल के अगेंस्ट में नोटिस इनके रिनेवल का नोटिस इंपर पेंडिंग है और यहां कंस्टिचुशन में विशन है कि अगर डेपुटे स्पीकर माली जेहीं एक्ट कर रहे है और उनके अगेंस्ट में नोटिस जारी है यह थाकर का गूप रहते हैं यहां कहते हैं जो यह कहते हैं कि लार्जा रिवेंच को रेफर्ग किया जाए कि यह केस में बहुत सारे इंट्पेटेशन और अधी को होने है तो फाइनली और चुकि सिंदे ग्रूप कहते है कि इसे भेजने की जरूरत नहीं है क्योंकि अब यह अग्या है अब इसका कंस्टिशुशन से ल अब इसमें बहुत सारे मैटर इंट्पेशन इसमें लाग्जर बेंच की जरूरत है ताकि ऐसे जो प्लिटिकल टामईल है वो फ्यूचर में ऐसे प्लिटिकल टामईल है और ऐसे लीगल फिक्सन को लेकर फिर सफ़र्ग को वर्से इमर्जना हो इस नमा मुले बिया केस को स् कर दिया है अब देखते हैं कि सेवें जज बेंच इस पर क्या डिसीजन लेते हैं यह था पूरा का पूरा महाराष्टा का पॉलिटिकल क्राइस कहां पर अपी भी लीगल फिक्शन है एंटिविक्शन लॉग अपारगा फोर्मर का प्रोटेस्ट रिलेटेड कॉलिंग अब इस बातों को लेकर अब इन सारी बातों के लेकर फोर्मर करेंगा इस वी रिलेटर था उसे फाइनली सेवें जय बेंच के पास मेंज दिया है अब आपको आईए लग गया होगा कि महारास्ट्रा में लिए पॉलिकल क्राइस सुनू कैसे हुआ कि जिसे सीजे आई ने भी का कि बहुत इक इसमें अभी बहुत सारे क्या कैसे के डिसीजन से जो लेनी हैं इसे लाजर जेंच जर्ज बेंच की हीरिंग दरूरत है और कपिल सेबल एम सिंभी के रिकमेंडेशन पे अब फाइनली यह सेवें जर्ज बेंच को रेफार कर दिय अब देखते हैं कि सेवें जरूर बताएं ज्यादा से जादा इसे सेर करें लाइक करें सब्सकाइब करें यह सुण एर्ज भी सिंखर चल्डब आइक करें हुआ।